Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Guys, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ जो आपने रीवैल्यूएशन का एग्ज़ाम दिया था उस एग्ज़ाम का Mark Sheet आ चुका है, जो आपको Mumbai UNiversity से कलेक्ट करना है। तो कब से चालू हुआ है, कौन से टाइम पे जाके कलेक्ट करना है और कौन से रूम में कलेक्ट करना है, कितने टाइम पे कलेक्ट नहीं करना है, कितने से कितने टाइम पे जाना पड़ेगा आपको, इस वीडियो में मैं आप लोगों को सब चीज़ बताने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को चालू करते हैं। और अगर फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए वीडियो को चालू करते हैं। तो जैसे कि फ्रेंड आप देख रहे हैं कि हम Mumbai UNiversity के साइट पे आ गए। तो Mumbai UNiversity के साइट पे आने के बाद हमें नीचे जाना है। आपको कुछ करने की जरूरत नहीं फ्रेंड्स, मेरे इस वीडियो ही आपको काफ़ी हेल्प कर देंगे। और मैं जैसे कि पहले से कहता हूँ कि Mumbai UNiversity से कुछ भी अपडेट आएगा मेरे इस चैनल पे आपको मिल जाएंगे। तो जितने भी मेरे न्यू यूज़र है प्लीज़ सब्सक्राइब करके रखिए। तो इधर आते ही फर्स्ट ही आपको नोटिस इधर दिख रहा है, notice for marksheet distribute on M.Com part 1 and 2 June 2019 examination. मतलब फ्रेंड M.Com part 1 और सेकेंड दोनों के लिए ये है। तो चलिए जल्दी जल्दी चालू करके नोटिस देख लेते हैं। तो गाइस आपके सामने नोटिस दिख रहा होगा कि ये Mumbai UNiversity का है। पहली बात तो मैं Mumbai UNiversity के साइट से ही ओपन किया तो Mumbai UNiversity का ही है, ठीक है, आइडियल स्टूडेंट जो भी होंगे। अच्छा, notice for marksheet distribution for MCom part 1 June 2019 examination, जो आपने जून में एग्जाम दिया उसका Mark Sheet मिलने वाला है। तो चलिए चेक करते हैं क्या लिखा हुआ है। The distribute of MCom part 1 and 2 marksheet on June 2019 examination is started. कब से स्टार्ट हुआ गाइस? 11 नवंबर, मतलब 2 दिन पहले गाइस। आज 13 नवंबर है, मतलब 2 दिन पहले ही डिस्ट्रीब्यूट हुआ है। 11 तारीख से आपको दिया जा रहा है फ्रेंड्स। तो आप 11 तारीख से मतलब स्टार्ट हो गया आपका Mark Sheet देना का। ऑन बिटवीन कब आपको जाके Mark Sheet लेना है, 11 से लेके 4 बजे के बीच में आपको गाइस जाके Mark Sheet कलेक्ट करना है आपका। और ना इसके पहले जाना और ना ही इसके बाद जाना, अदरवाइज आपको मिलेगा नहीं। लेकिन हाँ, ये 11 से 4 के बीच में उनका कुछ लंच टाइम है, 1 से लेके 1:30 बजे तक का। इसके बीच आपको वो Mark Sheet नहीं देंगे क्योंकि वो लंच के लिए गए हुए रहेंगे। तो 11 से 4 के बीच में 1 से 1:30 बजे तक आपको नहीं मिलेगा।
On working day, आपको जाना भी है तो वर्किंग डे जाना है, हॉलीडे के दिन नहीं जाना है। मतलब सैटरडे संडे, सेकेंड सैटरडे और फोर्थ सैटरडे बंद होता है और संडे के दिन बंद होता है, तो उस दिन नहीं जाना है, वर्किंग दिन पे जाना है। The student should be bring the hall ticket collect their marksheet. आपको गाइस अपना हॉल टिकट लेके जाना है, विदाउट हॉल टिकट गाइस आपको जाना नहीं है। ठीक है गाइस, आपको अपना हॉल टिकट लेके जाना है। तो जो जो इंपॉर्टेंट है सब गाइस मैं मार्क भी करते जा रहा हूँ। जैसे कि इधर फिर से एक बार बता देता हूँ, आपका चालू हुआ है, एक मिनट हाँ फ्रेंड्स, हाँ आपका चालू हुआ है 11 नवंबर से और टाइमिंग आपका है 11 से लेके 4 बजे के बीच में जाना है। बस ये लंच टाइम पे आपको जाना नहीं है और आपको जाते वक्त हॉल टिकट लेके जाना है। गाइस ये ऊपर का इन्फॉर्मेशन आपको समझ गया, इंपॉर्टेंट है गाइस, अगर ये भूल जाओगे तो बाद में प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ेगा, तो ये भूलना मत। अच्छा, साथ ही साथ आपको मुंबई यूनिवर्सिटी कुछ इंस्ट्रक्शन दे रहा है, क्या इंस्ट्रक्शन दे रहा है जरा वो भी देख लो। The student for M.Com part 1 is required to submit, क्या सबमिट करना है, ट्रांसफर सर्टिफिकेट। तो जिन भाइयों ने फ्रेंड्स अभी तक अपना ट्रांसफर सर्टिफिकेट नहीं सबमिट किया है तो प्लीज आप लोग जाइए और मुंबई यूनिवर्सिटी में आप सबमिट कर दीजिए। Which they had receive from previous college, जो आपको अपने प्रीवियस कॉलेज थे ना, जिस कॉलेज में आपने स्टडी की है उस कॉलेज से आपको ये चीज मिल जाएगा और आप उधर से लेके आके इधर सबमिट कर दीजिए friend. And the marksheet is not issue और to them, the ignore this, you had already submit your transfer certificate. Guys आप इस चीज को इग्नोर नहीं कर सकते हो जब तक ये आप सबमिट नहीं करते हो। तो फ्रेंड्स रिक्वेस्ट है कि अगर आपको चाहिए आपका ये तो आप सबमिट जरूर कीजिए। The student can collect for the marksheet on room number, guys is very important कि आपको कौन से रूम नंबर पे जाके लेना है, कोई भी रूम नंबर पे खड़े मत हो जाना यूनिवर्सिटी के लिए, कोई देगा नहीं। आपको रूम नंबर 108 में ही जाना है, आपको 108 में ही मिलने वाला है। और वो कौन से फ्लोर पे, फर्स्ट फ्लोर पे। ठीक है फ्रेंड्स, मतलब रूम नंबर 8 में जाना है, फर्स्ट फ्लोर पे ही है। ठीक है, जिन्होंने देने वाले उनका नाम लिखा हुआ है आइडियल से, और ये अपना सांता क्रूज का एड्रेस है जो कलीना यूनिवर्सिटी का है। अच्छा, जरूरी नहीं है जो अगर फॉर एग्जांपल मेरे आसपास के जो फ्रेंड नहीं है मेरे, क्योंकि मेरे जो सब्सक्राइबर भी काफ़ी दूर दूर से, तो फ्रेंड्स इतने जगहों का नाम दिया हुआ है तो मैं मार्क करके दिखा देता हूँ। इतने सब प्लेस है, इतने सब प्लेस में से आप कोई भी प्लेस में जाके आप अपना ले सकते हो। ठीक है गाइस, जो आपका Mark Sheet है इतने सब है, स्टूडेंट फॉर्म दीवा है, बांद्रा है, इतने सब जगह तक है। तो आपको वडाला है, इतना जगह है। ठीक है गाइस, इतने जगह में आप पढ़ लीजिए। मैं ऐसे ही ये वीडियो को चालू रखता हूँ, आप देख लेना, पुश करके देख लेना, मैं वीडियो कंटिन्यू रखता हूँ, पुश करके देख लेना। इसके आगे का इंपॉर्टेंट है, then मैं आगे का रीड करके आपको समझा देता हूँ। ठीक है guys, are required to collect their marksheet from their respective exam centre. ठीक है, जो भी आपका एग्जाम सेंटर है, ठीक है, उस साइड के the examination centre The mention on their hall ticket. मतलब गाइस आप लोग को कंफ्यूज हो रहा है, अगर आपने ये देख लिया कि इधर इतने इतने जगह से मैं मतलब कलेक्ट कर सकता हूँ, लेकिन आपको इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं, because आपके हॉल टिकट में लिखा हुआ है कि आपको कौन से सेंटर से जाके कलेक्ट करना है। आपके सेंटर उसके ऊपर मेंशन किए थे कि आपका मेन सेंटर क्या, आप उधर से जाके कलेक्ट कर सकते हो। Then guys नीचे भी कुछ है नोटिस, वो भी देख लेते हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बोला था ये 11 नवंबर का नोटिस है, इधर लिखा हुआ है, देख ही लीजिए गाइस, ठीक है। मैंने बोला था आज 13 है। Then guys इधर कुछ लिखा हुआ है, the student marksheet will be not issue on the parents guidance without authority letter. The candidate if you candidate is not able to collect और the same personal identification personal require. Guys मतलब आपके पेरेंट्स वेरेंट्स जाके अगर आपका कलेक्ट कर रहे हैं तो उनके पास एक लेटर, अथॉरिटी लेटर होना जरूरी है, अदरवाइज यूनिवर्सिटी आपका Mark Sheet नहीं प्रोवाइड करेगा। अगर आपके पास लेटर हो गया आपके पेरेंट्स के पास, फॉर एग्जांपल आप जॉब करते हैं, आपके पास टाइम नहीं है, आपका कोई पेरेंट्स जा रहा है, आपके कोई घर वाले जा रहे हैं, तो एक गाइस आप उनको अथॉरिटी लेटर दे दीजिए, अदरवाइज वो जाएंगे यूनिवर्सिटी और उनको फिर से निराश होकर घर आना होगा, टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो एक अथॉरिटी लेटर लिख के दे दीजिए, साइन कर दीजिए और एक आपका आइडेंटिटी प्रूफ उनके हाथ में दे देना, ठीक है। आधार कार्ड, पैन कार्ड और एक आपका जो कॉलेज अपना यूनिवर्सिटी के आईडी होगी वो दे देना और आप जाके कलेक्ट कर सकते हो। तो I hope guys कि काफ़ी इंपॉर्टेंट था कि आपने एग्जाम दे दिया, आपका रिजल्ट भी आ गया था, लेकिन रिजल्ट तो जो Mark Sheet है वो इंपॉर्टेंट है, आपके हाथ में होना चाहिए क्योंकि मेन रिजल्ट वही है। तो गाइस काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो बनाया, इसके लिए आपको एक मेरी हेल्प करनी पड़ेगी कि आपके जितने भी फ्रेंड होंगे, जितने भी आइडियल के फ्रेंड होंगे, प्लीज़ आप अपने सभी दोस्तों को शेयर करो, जो नहीं है उनको भी शेयर करो, because उनके भी फ्रेंड होंगे, उनको ये पता होना चाहिए कि आइडियल वाला Mark Sheet प्रोवाइड कर रहा है और आपको जाके कलेक्ट करना है, क्योंकि मेजोरिटी फ्रेंड्स लोगों को पता नहीं होता और वो कलेक्ट कर नहीं पाते। तो फ्रेंड आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेजोरिटी लोगों को शेयर करें और उनको बताए भी कि चालू हो गया और जाके कलेक्ट कर दे, क्योंकि इनका दिन चला जाएगा तो आपको Mark Sheet नहीं मिलेगा, प्रॉब्लम हो जाएगी, बहुत से प्रॉब्लम फेस करेंगे, लेटर देना, ये देना, वो देना। तो thank you so much guys, फिर से हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय गाइस, ठीक है। और हाँ, एक इंपॉर्टेंट नोटिस दे देता हूँ कि मैं M.Com part 1 वालों के लिए प्रोसेस कॉस्टिंग का सम का लेक्चर चालू करने वाला हूँ, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भूलिए ना, जरूर करके रखिए, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो मेरा जो होगा वो प्रोसेस कॉस्टिंग का ही होने वाला है।